कि आज हम लेके आयों हैं बढ़ियां एकदम मज़्यतार सा चना और पत्ते को भी कहनास्ते की रेस्पी तो चलो बनाना इस्टार्ट करते हैं इसे पहले आप लोगों से पिंते हैं हमारी वीडियो पूरा देखें वीडियो पसंद आये तो लाइक करें शेयर करें और चैनल को पूरा देखते रहें वीडियो पसंद आये तो लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और पूरा वीडियो देखते रहें और प्ली सपोर्ट करें तो नमस्ते दोस्तों आज हम लेके आयों है चना और पत्ते को भी कह इतना मज़ेदार सा हेल्दे नास्ते की और बच्चे तो बच्चे बड़ों को पसंद आता है सारे लोग पसंद करते हैं बहुत ही अच्छा बनता है एकीन मानगे एक बार बनाएंगे तो हपते में दो तीन बार बनाएंगे और बच्चे हमेशा यही बोलेंगे कि यही बना यहां पर हमने मिक्से जार में चना डाल दिया और थोड़े से अधरक के टुकडे और मिर्च लसन जिसे की हमने इसमें डाल दिया है जार में और थोड़े से नमक और थोड़े से पानी थोड़े थोड़े पानी डालके और ह पच्छे बड़े सारे लोग पसंद करें और हमारी वीडियो पूरा लिखते रहे और वीडियो पसंद आये तो लाइक करें शेर करें चैनल को सस्क्राइब करें और प्लीज सपोर्ट करें आप लोगों से यही बिहनती है और यहां पर हमारा चना पीश्ट गया है अब हम इसे एक बावल में निकालते हैं बड़ा बरतन में साथ में कदू कश किया हुए एक छोटे मेडियम साइज का एक हम पतागों भी कदू कश कर लिया था उसको डाल दिया हाँ हम साथ में कड़ा हूआ प्याज थोड़े से हरी में अब हम निलाल देंगे कहाँ कटले टें पहले दोके अब इसमें मसाले डालेंगे जिस एक कि इसमें थोड़े इसे लाल मिर्च डालारा है और थोड़े से धनिया थोड़े से घर माशाल और और थोड़ी से नमक अब सारी चीजों को मिला लेंगे हम ऐसे ही आप लोग भी बनाएं चने का नास्ता बहुत ही हेल्दी हो बहुत बढ़ियां बनके त्यार होता है इसमें हम और थोड़े से और अमचूर पौडर डालेंगे यह यह बढ़िया स्वाधाएं आप लोग चाहे तो नियिवोचरण सब़ के तीश अधि On हब हम यहापे चट्री बना लेते हैं है यहाप हम ने तेना टमाटर हरिमीच और लेसन की चट्रीवण है कि आप लोग कैसे बनाते हैं चने का नास्ता प्लीज कमेंट करें आप यहाँ हमारे यहाँ पर कौल भी बनके तया है अब हम चलते हैं गेश के तरब तरब होああ कि यहां पर हमने के चलाया है कि ऑगे सिफrend रख देंगे आड़ को गरम होने देंगे been है अब हम इस पर तेल डाल के ऑगराम होने देंगे एक गेड़ समस्थमौ दालेंगे इस पर मैंने यहां पर बराई के तेल में बनाए आप चाहे तो रिफाइन में बना सकते हैं या घी में बना सकते हैं आप चाहे तो जैसे मरन करें वैसे तेल में बना सकते हैं यहां पर हमने थोड़े से बेटर डाल के और फेला लिया है और एक हमारे से मेरे से गलती हो गया जो कि लगने रहा है कि अच्छे से बन पाएगा ये चिला तो हम थोड़े से बेटर में सुझी डालेंगे जिसे कि थोड़ा सा जड़ा हो जाए गोल और बनिया अच्छा बनके तयार हो जी ला तो ये देखने में भी तूट किया और बनने में तो बहुत ही मुझकी लुगा कि एम कि तवे को साब करके अम देल डालेंगे और आप हो से यहाद में पने पाने लगाए और ये अच्छेensen और ॥ि आप लोग एक बार बनाए मेरे तरीके शनासता बहुती अच्छा और बहुती हेल्दी बनके तैयार होगा और इस पे थोड़े से तेल लगा देंगे शेट से अब हम इसे पिलट के दूसरी तरफ से भी शेक लेंगे यहां दोड़ा से और देल लगा दिया उपर से हमने इतना बढ़िया इतना मस्त नास्ता बनके तैयार है आप भी बनाए खाए और मजे करें और हमारी वीडियो पूरा देखते रहें और वीडियो को सपोर्ट दें और अपना प्यार दें कि जो कि हम ऐसे ही आप लोगों के लिए नहीं नहीं रेस्पी लेके आते रहेंगे और आप लोगों से एक ही बिनती है कि हमारे वीडियो पूरा देखें वीडियो पसंद है तो लाइक करें शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें यहां पर हमने प्लेट में चेटनी लगा दिया है और बढ़ियां से क्रिस्पी एकदम हैल्दी कुरकुरे चने और पत्ता को भी थोड़े से सुची का नास्ता बने के तैयार है आप लोग खाएं पीएं मजे करें और जब देख के लिए हम मिलते हैं एक नए वीडियो में जब देख के लिए